मित्रों नींद में सपने आना एक साधरण बात होती है लेकिन अगर वही सपने कुछ विशित्र हों दरावने हों तो उनका एक खास मतलब हो जाता है सपने मन की एक विशेश सवस्था होते हैं जिन में वास्विक्ता का आभास होता है आप सभी ने भी अपने जीवन काल में बहुत प्रकार के सपने देखे होंगे जिनका सपन शास्त्र के अनुसार अपना एक अलग ही महत्त होता है कुछ सपने ऐसे होते हैं जो की सुब संकेत देते हैं वहीं कुछ सपने ऐसे होते हैं जो असुब घटना का संकेत देते हैं तो आज के इस वीडियो के माध्यम से हम ऐसे ही कुछ विशेश प्रकार के सपनों के बारे में जानेंगे जिनको देखने के बाद बेक्ति बहुत आश्चेरे चकित हो जाता है जैसे सपने में जहरीले सांपों को देखना सपने में संभोग करना सपने में इशर से साक्षात कार करना सपने में किसी उचे अस्थान से गिरना या फिर सपने में किसी की मृत्यू को देखना मित्रों सपन सास्त्र में इन सभी प्रकार के सपनों का एक बिशेस महत तो बताया गया है जो की बैग्यानिक दृष्टी कौन से भी सटीक ठहरता है आपने अपने जीवन काल में इन सपनों को एक ना एक बार अवश्य देखा होगा तो आईए जानते हैं इन सपनों को देखने से ब्यक्ति के जीवन में क्या प्रभाव पड़ता है लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना ना भूलें क्योंकि हम इस चैनल पर ग्यान विग्यान इतिहास जीव जन्त जानवर की जानकारियों के साथ साथ धार्मिक वा पौरानिक विश्यों पर भी आधारिज वीडियो अफ्लोड करते है सपने में जहरीले साप को देखना सपन सास्त्र के अनुसार अगर ब्यक्ति सपने में जहरीले साप को देखता है तो इसका अर्थ यह बताया गया है कि ब्यक्ति जल्दी ही निकट भविश्य में किसी समस्या से घिरने वाला है लेकिन अगर बेक्ति को सपने में साप ड़स लेता है तो यहीए इस बात का संकेत होता है कि बेक्ति को जल्द ही कोई शारीरी कष्ट या बीमारी होने वाली है इसी प्रकार अगर एक पती-पतनी अपने सपने में संभोग करते हैं तो इसका अर्थ यह पताया गया है कि पती पत्नी का दामपत्य जीवन कापी अच्छा चल रहा है अगर ब्यक्ति अपने सपने में इश्वर को देखता है और उनके दर्शन करता है तो इसका अर्थ यह होता है कि इश्वर ब्यक्ति को भक्ति के मार्ग प पर चलने लगता है ठीक उसी प्रकार अगर ब्यक्ति सपने में उचाई से गिरता है तो सपन सास्त्र के अनुसार यह अच्छा नहीं माना जाता इसे ब्यक्ति को निकट भविश्य में हानी का सामना करना पड़ सकता है या फिर कारोबार वगयरा में अचानक घाटा होने का सं इत्रों आशा करता हूं कि आप इन सभी सपनों के विश्यस अर्थ को समझ गए होंगे अगर आप भी सोते समय किसी विश्यत्र या डरावने सपने देख रहे हैं तो कमेंटर में हमें जरूर बताएं हम उनका जबाब देने की तुरंत कोशिश करेंगे जे स्रीक्रिष्ण करता हूं